हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Ankush Academy में स्वागत है और मैं प्रियंका। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि प्रीवियस क्वेश्चन पेपर का सेट चल रहा है झारखंड दरोगा का, क्योंकि इसकी वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है तो सबसे पहले ज़रूरी होता है कि कोई भी एग्ज़ाम हो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देखना। तो उस इसीलिए प्रीवियस क्वेश्चन पेपर चला रहे हैं। तो ये सेट थ्री है, टू तक कंप्लीट हो चुका है। जो लोग नहीं देखे आप मेरे चैनल पे जाइए और सारा प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को देखिए। तो चलिए ये सेट थ्री है, तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, 2000 में झारखंड के निर्माण के बाद से छह मुख्यमंत्रियों में झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएम के कितने थे? तो जे छह मुख्यमंत्री बना उसमें जेएमएम से कितने मुख्यमंत्री थे? तो वो दो थे। तो वन का जो होगा आंसर वो सी। क्वेश्चन नंबर टू, झारखंड के दूसरे मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा राज्य के किस क्षेत्र से आते हैं? ये जो अर्जुन मुंडा है वो कहाँ से आते हैं? तो खरसावां से। तो टू का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर थ्री, झारखंड में दूसरी बार जो राष्ट्रपति शासन किस वर्ष लागू हुआ था? झारखंड में जो दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा वो कब लगा था? 2010 में, जून 2010 में। तो थ्री का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर फोर, झारखंड में भारी इंजीनियरिंग निगम लिमिटेड निम्नलिखित स्थानों में से किस स्थान पर स्थित है? ये जो भारी इंजीनियरिंग निगम लिमिटेड है वो कहाँ स्थित है? तो रांची में। तो फोर का जो आंसर होगा वो A. Question number five, Bokaro steel plant किस वर्ष में स्थापित किया गया था? ये बोकारो स्टील प्लांट को किस वर्ष स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ चौंसठ में। तो फाइव का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख बीज झारखंड में उगाया जाता है? तो कौन ऑप्शन के अनुसार कौन सा बीज है जो झारखंड में उगाया जाता है? तो ऑप्शन के अनुसार क्या होगा? सरसों। तो सिक्स का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर सेवन, झारखंड राज्य सरकार द्वारा कितने प्रमुख औद्योगिक क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है? तो कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है? तो चार वर्गों में। तो सेवन का जो आंसर होगा वो A. Question number question number eight, Jharkhand राज्य का क्षेत्रफल क्या है? तो झारखंड राज्य का जो क्षेत्रफल है वो स्क्वायर मीटर में कितना है? तो छब्बीस हजार स्क्वायर मीटर। तो एट का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर नाइन, झारखंड में किस नदी पर तिलैया जल विद्युत परियोजना स्थापित है? ये किस नदी पर है? तो ये बराकर नदी पर है। तो नाइन का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर टेन, चतरा जिला उग्रवादियों की हिंसा के एक बहुत गंभीर दौर से गुजर रहा है, इनमें से किस प्रतिबंधित नक्सली संगठन द्वारा? तो किसके द्वारा? एमसीसी संगठन के द्वारा। तो टेन का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर इलेवन, पुराणों के मुताबिक झारखंड के कौन से मंदिर अंतिम संस्कार के लिए उपयुक्त जगह माना जाता है? तो वो कौन सा मंदिर है जो अंतिम संस्कार के लिए उपयुक्त जगह माना जाता है? तो बैजनाथ मंदिर जो कि देवघर में है। तो इलेवन का आंसर क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, दुमका उप प्रभाग के तहत कितने ब्लॉक होंगे? ये जो दुमका है उसके उप प्रभाग के तहत कितने ब्लॉक होंगे? दस ब्लॉक। तो ट्वेल्व का जो आंसर है वो ए। जब झारखंड दरोगा का जो एग्जाम हुआ था उस टाइम ज़्यादातर झारखंड से जो क्वेश्चन पूछा गया था, सब जिले का गठन पूछा गया था, किस जिले में कितने ब्लॉक आते हैं वो पूछा गया था। तो इस तरह का क्वेश्चन आप ज़्यादा देख लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह का क्वेश्चन आप पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर तो ट्वेल्व का आंसर क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, गढ़वा जिला झारखंड के किस जिले के साथ जुदाई से बना था? तो गढ़वा जिले का जो निर्माण हुआ वो किस जिले से? तो पलामू जिले से। तो थर्टीन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, झारखंड का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो झारखंड का जो सबसे ऊंचा शिखर है वो कौन सा है? पारसनाथ पहाड़ी। और ये कहाँ पे है? तो ये गिरिडीह जिला में है और इसकी जो ऊंचाई है अगर मीटर में पूछा जाए तो तेरह सौ पैंसठ मीटर। तो फोर्टीन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, झारखंड के किस जिले से गोड्डा जिला तैयार किया गया? तो झारखंड में जो गोड्डा जिला बनाया गया तो वो किस जिले से बनाया गया था? तो संथाल परगना से। तो फिफ्टीन का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस विधानसभा चुनाव में पहली बार झारखंड राज्य में भाजपा पूरी बहुमत में आई थी? कौन सा विधानसभा चुनाव हुआ था जिसमें झारखंड राज्य में भाजपा जो है, भाजपा बीजेपी, वो पूरी बहुमत के साथ आई थी? तो 28 दिसंबर 2017 होगा, मगर यहाँ पे गलत ये मिसप्रिंट हो गया है। तो 16 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 17, गुमला जिले में कितने उप विभाग है? तो गुमला जिले में कितने उप विभाग है? तो तीन। तो 17 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 18, झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से बिरसा मुंडा स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो बिरसा मुंडा स्टेडियम ये कहाँ पे है? तो रांची में है। तो 18 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 19, वह जनजाति जिसकी ओलचिकी स्क्रिप्ट के नाम वाली अपनी स्क्रिप्ट है तो वो कौन सा था? तो संथाल। तो 19 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से कौन सा गोत्र कुरुक के नाम से भी जाना जाता है? तो कौन सा गोत्र जाना जाता है? ओराव। तो ट्वेंटी का जो आंसर होगा वो B. Question number twenty one, Jharkhand में सर्व शिक्षा अभियान निम्नलिखित में से किस द्वारा लागू किया जा रहा था? ये जो झारखंड में सर्व शिक्षा अभियान चला रहा था वो किसके द्वारा चलाया जा रहा था? तो झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा चलाया जा रहा था। तो ट्वेंटी वन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, किस साल में मुंडा दुर्दा प्रकाशित हुआ था? तो ये किस किस वर्ष हुआ था? तो 1942 में। तो 22 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 23, आबादी के मामले में झारखंड का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो आबादी के मामले में जो झारखंड का सबसे बड़ा शहर है वो कौन सा है? जमशेदपुर। तो 23 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 24, झारखंड को निम्नलिखित वर्ष में किस वर्ष रेलगाड़ी से जोड़ा गया था? ये जो झारखंड है उसको किस वर्ष से रेलगाड़ी से जोड़ा गया था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस से। तो 24 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से कौन सा छोटा नागपुर के हल्दी घाटी के नाम से भी जाना जाता है? तो वो कौन सा जाना जाता है? कोराम्बे। ये जो कोराम्बे है उसको हल्दी घाटी के नाम से भी जाना जाता है। तो 25 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 26, झारखंड में पहला पावर स्टेशन स्थापित किया गया था। तो झारखंड में जो पहला पावर स्टेशन स्थापित किया गया था वो कहाँ पे? तिलैया में। तो 26 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 27, झारखंड में निम्न में से कौन सा संरक्षित स्थान सबसे बड़ा है? ये क्वेश्चन पिछले बार jpsc Exam में पूछा गया था। तो वो कौन सा है? पलामू। तो 27 का जो आंसर होगा वो ए। Question number twenty question number twenty eight, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार झारखंड में कितने शहर हैं? ये पूछ रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में कितने शहर हैं? तो कितना शहर था? एक सौ बावन। तो 28 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 29, धनबाद किस रेलवे क्षेत्र के अंतर्गत आता है? ये जो धनबाद रेलवे है वो किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो पूर्व मध्य रेलवे, जिसका मुख्यालय कहाँ है? हाजीपुर में। तो 29 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 30, उन्नीस सौ इक्यानवे में बोकारो की स्थापना धनबाद जिले के कितने ब्लॉक से की गई थी? जो बोकारो जिले के का गठन उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था, तो धनबाद के कितने ब्लॉक को लेके किया गया था? तो दो ब्लॉक को। तो थर्टी का जो आंसर होगा वो टू। ये झारखंड दरोगा का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर था, ये सेट थ्री है। आप इसको अच्छे से देखिए, सारा प्रीवियस क्वेश्चन पेपर सेट करा देंगे ताकि आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा कि क्वेश्चन कैसा पूछ रहा है, उसी के बेसिस पे आप अपनी तैयारी कीजिएगा।
और इस चैनल में जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you.